Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I will teach you the remaining part of the physiography. आज हम जो Physiography का जो रिमेनिंग पार्ट है वो हम स्टार्ट करेंगे। उससे पहले मैं आप लोगों का सबसे पहले thank you बोलना चाहता हूँ रिलेटेड टू जो मेरा पहला लेक्चर था uh, जो अपलोड हुआ था नाइन जनवरी को, और आज जो है एट अप्रैल है, मतलब विद इन थ्री मंथ्स में आप लोगों ने जो है almost more than one lakh views दिए हैं। तो इसके लिए मैं आप लोगों को बहुत ज़्यादा thank you करना चाहता हूँ, क्योंकि आप लोगों का प्यार आप लोगों का बहुत ज़्यादा देखने को मिला इसमें इस चैनल के ऊपर, ठीक है। आप सभी लोग, इसका मतलब सभी लोग पसंद करते हो लेक्चर्स को, और दूसरा ये कि आपको काफ़ी फ़ायदा भी हो रहा है, ठीक है। तो ये मेरा पहला लेक्चर था TRIPLE S पे जो मैंने दिया था ये। Thank you so much once again, right. तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। I am presenting this lecture through Triple, Triple S, one of the best platform for free education, having more than one lakh twenty-three thousand subscribers, right? तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को और लाइक भी करो वीडियो को, सो that सभी बच्चे जो हैं, जो भी फार फ्लंग एरियाज में बच्चे रहते हैं, उनको फ़ायदा हो जाए, ठीक है। मेन पर्पस इस चैनल का यही है, क्योंकि आप लोग ये सोचो कि आपको लोगों के अगर आपके पास पैसे भी आप अफोर्ड कर पा रहे हो ट्यूशन के लिए जाते हो, ठीक है, लेकिन जो फार फ्लंग एरियाज़ में लोग रहते हैं उनके पास चलो फ़ी का तो कुछ करेंगे, लेकिन रहने के लिए जगह फिर नहीं होती है, रेंट होता है रूम का, बहुत सारी चीज़ें होती है। हम तो सोच रहे हैं कि बारह हज़ार पंद्रह हज़ार तो ट्यूशन फ़ी है तो हो जाएगा काम, लेकिन फिर मंथली जो होता है बहुत सारी चीज़ें होती है। आपको खुद पता है एज ए स्टूडेंट आप रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट्स हो, आपने देखा होगा कितना स्ट्रगल करना पड़ता है एक स्टूडेंट को। तो उसके लिए भी हम ये इसलिए करते हैं प्रोवाइड, सो घर बैठे बच्चे क्या करेंगे, कुछ भी पे करने के बगैर आराम से घर में बैठ के अच्छा सा कंटेंट ले सकते हैं और क्या कर सकते हैं, वो क्वालिफाई कर सकते हैं एग्जाम को, ठीक है। तो आपका भी ये हक बनता है कि आप भी इसको शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, सो that बच्चों को अगर पता नहीं चल रहा है, कुछ लोग अभी मुझे मैसेज आया था, कुछ लोगों ने बोला था सर हमने आज ही ये लेक्चर देखा है और आज हमें पता चला कि ये भी, इसका मतलब बच्चों को आहिस्ता आहिस्ता पता चल रहा है, कुछ फ़ायदा तो होगा उनको, ठीक है। ठीक है, चलो हम स्टार्ट करते हैं। आज जो हम स्टार्ट करेंगे वो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, that is physiographic divisions of India. ये आपको पता है कितने Physiographic डिवीजन्स है, फाइव Physiographic डिवीजन्स है जो आपको याद रखना। सबसे पहली बात, इंडिया के जो फिजियोग्राफी जो है, फिजिकल ज्योग्राफी Of India जो, इसको फाइव पार्ट्स में डिवाइड किया। सबसे पहले हमें डिस्कस करना है detail Himalayan range of mountains, number second that is peninsular plateau, number third is the great Indian plains, number fourth is the coastal plains and number fifth is the islands of the nation, sorry islands of India. जितने भी आइलैंड्स हैं हर एक हमें चीज़ देखना है, जो जो भी इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें होगा वो हम कवर कर लेंगे, कॉन्सेप्ट के बेस पे हम चलेंगे, ठीक है। ये जो है आपका पूरा का पूरा कंटेंट जो इसमें मिलेगा ये एन सी ई आर टी से मिल जाएगा और ये मोर देन सफिशिएंट होता है। ज्योग्राफी का हर एग्जाम, जितना जो भी एग्जाम होते हैं ज्योग्राफी का, उसको एन सी ई आर टी से बगैर कहीं से कवर करना करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हिमालय, जो जो मैं पॉइंट यहाँ पर बताऊंगा वो सभी पॉइंट्स आपको याद रखना है, वो सभी पॉइंट्स कहीं न किसी न किसी डायरेक्शन में पूछे गए हैं डायरेक्ट एग्जाम में। सबसे पहले हम हिमालय की बात करेंगे।
सबसे पहला point, these are young fold mountains of tertiary period which were folded over Tethys sea due to intercontinental collision. सबसे पहला पॉइंट आपको याद रखना है, जो हिमालयन माउंटेन जो है ये यंग फोल्ड माउंटेन्स है। क्या है याद रखना, सबसे पहला कीवर्ड आपको याद रखना है, हिमालयन माउंटेन जो होते हैं ये यंग फोल्ड माउंटेन्स है। मतलब फोल्ड माउंटेन्स कुछ इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं। ये हो गया यंग फोल्ड माउंटेन। अब यहाँ पर बोला जाता है किस पीरियड से है ये, इसको टर्शरी पीरियड बोला जाता है, इसको भी याद रखना। अब कौन कौन से पीरियड्स होते हैं, जैसे क्रिटेशियस पीरियड होता है, टर्शरी पीरियड होता है, ये सभी चीज़ें हमें इसको डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं, लेकिन इतना पता होना चाहिए एक पीरियड होता है, क्योंकि जब हम ज्योग्राफी को स्टार्ट करते हैं हमें डिफरेंट पीरियड्स को भी देखना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको वो पीरियड्स पढ़ना नहीं, बस इतना याद रखना है यंग फोल्ड माउंटेन्स किस पीरियड के हैं, आपको बोलना ये टर्शरी पीरियड से है, ठीक है। Which which were folded over Tethys sea Tethys sea due to intercontinental collision. देखो सम, समझो, इसके लिए मुझे एक लेक्चर लाना पड़ेगा आपको अलग से, जिसको बोला जाता है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, वो मुझे समझाना पड़ेगा आपको पंद्रह बीस मिनट, लेकिन अभी नहीं, वो मैं अलग लेकर आऊँगा। अभी समझो दो प्लेट्स हैं सपोज, जैसे ये एक प्लेट है, ये दूसरा प्लेट है, क्योंकि जो कॉन्टिनेंट जो थी एक्चुअली क्या थे, प्लेट्स थे, ये प्लेट्स फिर मूव करने लगे, ठीक है, टाइम टू टाइम ये एक दूसरे के साथ टकरा गए थे, कॉलेजन होने लगा, तो उसकी वजह से सपोज ये प्लेट ए है, ये प्लेट बी है, ध्यान से समझो। अब प्लेट ए क्या होगा, प्लेट ए ने क्या किया, विद टाइम के साथ प्लेट ए क्या करने लगा, वो मूव करने लगा। जो ही प्लेट ए मूव करने लगा, ये किसकी तरफ चला जाएगा, ये प्लेट बी की, ध्यान से देखिए, प्लेट बी की तरफ चला जाएगा। अब जो ही एक प्लेट दूसरे प्लेट के साथ टकरा जाएगा तो क्या हो जाएगा, कोलेजन हो जाएगा, डेफिनेटली कोलेजन हो जाएगा। इसका सॉरी एक सेकंड रुको, तो कोलेजन हो जाएगा। कोलेजन होने से क्या हो जाता है, जो बीच वाला, जब ये एक ये यहाँ से कोलाइड हो रहा है और ये इसके साथ टकरा, ये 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 बॉडी बी जो है ये ए पे फोर्स लगा रहा है और ए जो है ये बी पे फोर्स लगा रहा है, तो क्या हो जाएगा, इसका मास जो है ये जो पूरा जो है ये किस तरीके से आ जाएगा, ये ऊपर की तरफ फोल्ड हो जाएगा ना, इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा ना, इस तरीके से, और इसी को बोला जाता है young fold mountains, fold mountains. जैसे आप पेपर आपके पास अगर है, पेपर आपके पास है ना, अगर आपके पास अगर पेपर शीट है आपके पास, मैं आपको दिखाता लेकिन यहाँ दिखा नहीं सकता हूँ। पेपर शीट, पेपर शीट को आप यहाँ से भी होल्ड करो, यहाँ से भी, यहाँ से भी होल्ड, इस साइड से भी होल्ड करो, इस साइड से भी होल्ड करो। पेपर अभी काट लेना आप, एक पेपर निकाल लो इससे नोटबुक से, फिर उसको एक प्लेन जगह पर रखो, फिर क्या करो, यहाँ से भी उसको ऐसे थोड़ा सा पुश करो और यहाँ से भी पुश करो, आप देखना पेपर पेपर इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा। एग्जैक्टली वैसे ही इसको बोला जाता है यंग फोल्ड माउंटेन। क्वेश्चन है कि हिमालयन माउंटेन्स के फॉर्मेशन कैसे होती है, आपको बोलना है intercontinental collision, intercontinental collision, ठीक है, क्योंकि कॉन्टिनेंट जो होते हैं उनका कोलिजन की वजह से हिमालयन माउंटेन्स का क्या हो गया है, फॉर्मेशन हो गई है। अगर आप ये देखोगे यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से था, सॉरी ये कुछ इस तरीके से ये मैं बना रहा हूँ ग्लोब, आप समझो वर्ल्ड बना रहा हूँ, तो यहाँ पर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कुछ कॉन्टिनेंट्स यहाँ पर थे, कुछ कॉन्टिनेंट्स यहाँ पर थे, कुछ कॉन्टिनेंट्स यहाँ पर, कुछ कॉन्टिनेंट्स यहाँ पर, उसके बाद इस तरीके से फिर क्या होने लगा, ये इस तरीके से मूव करता गया। बीच में क्या था, बीच में पूरा पानी था, बीच में पूरा पानी था। That means इस इन दो कॉन्टिनेंट्स के बीच में ऐसे समझो आप, ये मैं पूरा कॉन्टिनेंट पहले पहले बना रहा हूँ, उसके बाद विद टाइम के बाद 200, 300, 400 मिलियंस के बाद क्या हुआ, ये डिवाइड हो गए। ये पूरा जो है, पूरा अर्थ जो है, ये पूरा किस में डिवाइड होगा, आपको बोलना ये दो पार्ट्स में डिवाइड होगा। एक पार्ट जो बना वो बना कौन सा वाला पोर्शन, ये बना ऊपर वाला पोर्शन, और बीच वाला जो है ये कौन सा बना, ये वाला नीचे वाला पोर्शन बचा। अरे बात समझ। और इसको ये पूरा लैंड, ये पूरा लैंड मास था ना, इस पूरे लैंड मास के हर साइड से वाटर था। ध्यान समझिए, मैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी का थोड़ा सा आपको आइडिया दे रहा हूँ। ये पूरा इसको साइड में क्या था, ये पूरा पानी है, ये पूरा वाटर है, इसका मतलब लैंड मास के हर साइड से पानी है। लेकिन जब ये लैंड मास डिवाइड हो गया, ठीक है, दो पार्ट्स में, ये हो गया नॉर्थ पार्ट में, ये हो गया साउथ पार्ट में। अब मुझे बताओ ये पानी कहाँ चला जाएगा, ये पानी इसके बीच में चला जाएगा, और जो ये पानी जो इसके साइड में था, जब ये क्रैक हो गया, इस क्रैक के अंदर अब पानी चला जाएगा, इसी को नाम दिया गया है टेथिस सी। याद रखो टेथिस सी। अब क्या होने लगा विद टाइम के बाद फिर से पाँच सौ साल, दो सौ, पाँच सौ साल, छः सौ साल, मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो समझो, अब काफ़ी लंबे अरसे के बाद क्या होने लगा, अब ये क्या होने लगा, ये डिवाइड होने लगा, ठीक है, ये पोर्शन डिवाइड होने लगा, ये पोर्शन डिवाइड होने लगा। अब यहाँ का ये एक प्लेट में डिवाइड हो गया, दूसरे प्लेट में, ऊपर भी ये प्लेट्स में डिवाइड होने लगा, ये प्लेट यहाँ से मूव करने लगा क्योंकि बीच में पानी है, और ये प्लेट यहाँ से मूव करने लगा। जब दो प्लेट्स कोलाइड करते तो यहाँ से क्या देखने को मिला, यहाँ पर हमें हिमालय की फॉर्मेशन देखने को मिली। कहाँ, ओवर टेथिस सी, और टेथिस सी आपको पता ही इसके बीच में था। I hope यहाँ पर आपको ये बात समझ आ रही होगी मेरा कहने का मतलब। ये असली एक्चुअली कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी हमें पढ़नी पड़ती है, लेकिन मैंने आपको कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी में थोड़ा आइडिया दिया था कैसे प्लेट्स एक दूसरे के ऊपर मूव कर रहे हैं। ये एक्चुअली हमें पढ़ना पड़ता है स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ, वहाँ पर क्रस्ट मेंटल कोर पढ़ना पड़ता है, फिर देखना पड़ता है मोल्टन कौन सा है, मोल्टन फॉर्म में कौन सा है और सॉलिड फॉर्म में कौन सा है, कौन किसके ऊपर मूव कर रहा है, उसी तरीके से वो ड्रिफ्ट करते हैं एक जगह से दूसरे जगह, ठीक है। ये तो पॉइंट आपको समझ आएगा अच्छे तरीके से, because of Himalayas are formed because of continental collision की वजह से, इंटर कॉन्टिनेंटल कोलिजन। ये इसकी फॉर्मेशन एक फोल्ड माउंटेन है, याद रखना ये एक यंग फोल्ड माउंटेन है। बात समझ में आ रही है। अब नेक्स्ट चलेंगे, these extend up to uh, these extend for about 2500 kilometers between Indus and Brahmaputra gorges, ठीक है, from west to east in an arc shaped manner। बस इतना आपको याद रखना, ये कहाँ से कहाँ तक है, इंडस और ब्रह्मपुत्र गॉर्जेस है। अगर आपने पूरा इंडिया का मैप देखा होगा, ठीक है, एक इंडस इस तरीके से होता है, इंडिया में बना रहा ऊपर वाला पोर्शन इंडिया का, ठीक है, एक ब्रह्मपुत्र होता है, एक ब्रह्मपुत्र होता है और इंडस होता है, याद रखना, एक ब्रह्मपुत्र होता है, इंडस होता है, और ब्रह्मपुत्र और इंडस के बीच में से, अरे बात में ये कुछ इस तरीके से ब्रह्मपुत्र इंडस गॉर्जेस के बीच में आपने देखा होगा इंडिया का मैप अगर देखोगे आप ऊपर जो है नॉर्थ इंडिया स्टेट में, मैंने पहले मैप्स आपको दिखाया था, एक सेकंड यहाँ पर कोई मैप है, हाँ यहाँ पर इंडस और ब्रह्मपुत्र गॉर्ज जो है, ठीक है, उन गॉर्जेस के बीच में इस तरीके से है, ठीक है, ऐसे ऐसे, फिर यहाँ से आप देख सकते हो ब्रह्मपुत्र इस तरीके से फ्लो हो रहा है, और यहाँ पर आप देखोगे इंडस जो होता है इस तरीके से फ्लो होता है। इनके गॉर्जेस के बीच में से हमें क्या देखने को मिल रहा है, हिमालयन माउंटेन्स देखने को मिल रहा है।
अब क्वेश्चन है इसकी लेंथ कितनी है, आपको बोलना है ऑलमोस्ट 2500 किलोमीटर है। इसका मतलब क्या होता है 2500 किलोमीटर? अगर ये मैंने बनाया हिमालय कुछ इस तरीके से, ऐसे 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 क्रिएट किया मैंने हिमालय। जब मैं यहाँ से यहाँ तक इसकी बात करूँ, एक इसका एक्सटेंट देखूँ यहाँ से यहाँ तक, ये कम से कम इसकी लेंथ कम से कम ये बोल रहा है कि इतना है, ये अप्रॉक्सीमेट 2500 किलोमीटर्स इसका एक्सटेंशन है। किसका? हिमालयन माउंटेन्स का। हर एक पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन आएगा कि इसका शेप क्या है, ठीक है, इसका शेप क्या है, ये आर्क शेप्ड है। अगर आपने देखा भी होगा Himalayan mountains arch shaped Himalayan mountains है, ठीक है। हिमालयन माउंटेन जो है किस शेप में है, एक आर्क शेप्ड, इस तरीके से है ना। अगर आप देखोगे ये ऐसे आ रहा था ना नॉर्थ, मैंने आपको पहले मैप में दिखाया था, फिर कैसे था, फिर ऐसे था, फिर कैसे था, फिर ऐसे था। आप देखो ये आर्क शेप्ड माउंटेन है, कौन सा? हिमालयन माउंटेन है। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, I am repeating this, आप समझो इसका मतलब क्या होता है। अगर आप देखोगे यहाँ पर पहले नॉर्थ इंडिया में केवल कश्मीर, जम्मू कश्मीर जैसे इस तरीके से आया था, फिर ये इसकी ये यहाँ से यहाँ तक ये डायरेक्शन थी, फिर मैंने क्या बोला था, फिर मैंने बोला था इस तरीके से आ रहा था, फिर मैंने क्या बोला था, फिर मैंने बोला था कुछ यहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में। अगर आप देखोगे, अगर आप इसको विजुअलाइज कर सकते हो, ये एक्चुअली क्या बन रहा था, ये एक आर्क शेप्ड बन रहा है। तो क्वेश्चन है हिमालयन माउंटेन्स की शेप क्या, आपको बोलना आर्क शेप है, क्वेश्चन पूछा गया इसलिए मैंने इसको हाईलाइट किया यहाँ पर, आप देख सकते हैं यहाँ पर। The upliftment of Himalaya is believed to have been taken place in three main phases. तीन फेजेस में हिमालय का अपलिफ्टमेंट है। जैसे हिमालय आज तो पूरा इस तरीके से है ये, लेकिन इसको कितने फेजेस में देखने को मिला, तीन फेजेस में हिमालय की फॉर्मेशन देखने को मिली। फेज फर्स्ट आपको याद रखना है, फेज सेकंड याद रखना है, फेज थर्ड याद रखना है। तो ठीक है, तीन फेजेस में हिमालय की फॉर्मेशन जो है वो कंप्लीट हो गई है और स्टिल अभी भी हिमालय की अपलिफ्टमेंट देखने को मिल रही है। इसी तरीके से जैसे मैंने बोला था पॉइंट एट सिक्स मीटर मैंने बोला था ना, पॉइंट एट सिक्स मीटर मैंने बोला था परसों, वहाँ पर मैंने मेरे मुंह से निकला था centimetre, actually point eight six metre है, ठीक है, eight eight four eight point eight six है ना, एट सिक्स मीटर का अपलिफ्टमेंट जो देखने को मिल रहा है ना, मतलब ये इसकी लेंथ जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा देखने को मिल रहा है, पॉइंट एट सिक्स मीटर ज़्यादा, इसका मतलब ये एक्चुअली यंग फोल्ड माउंटेन है, अभी भी अपलिफ्टमेंट हिमालय की देखने को मिल रही है। आ रही बात समझ? तो यहाँ पर आपको याद रखना है the upliftment Himalaya is believed to have been taken. Question है कि हिमालय की जो अपलिफ्टमेंट हुई है कितने फेज में, आपको बोलना पूरा हिमालय के अपलिफ्टमेंट तीन फेज में हुआ है। After the upliftment of Karakoram range, जो काराकोरम रेंज है उसके अपलिफ्टमेंट के बाद, मतलब ये बोल रहा है काराकोरम रेंज के अपलिफ्टमेंट के बाद हिमालय के अपलिफ्टमेंट हुआ था। डेफिनेटली इसका मतलब हिमालय से पहले कौन सा रेंज था, क्वेश्चन आ जाएगा हिमालय से पहले पहले ऑलरेडी आ चुका था, क्या बना था, काराकोरम रेंज पहले से ही था, उसके बाद हिमालय आ गया। कुछ बात समझ में आ रही है? ये समझ आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? बस इस पॉइंट को हाईलाइट करना है। जो काराकोरम रेंज जो है ये क्या था, आपको बोलना है काराकोरम रेंज पहले था, पहले काराकोरम रेंज और उसके बाद जो आपको लिख रहे हैं हिमालय काराकोरम के बाद आया। I hope यहाँ तक ये बात आपको पूरी समझ आई होगी। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर।
ठीक है, ये हिमालयन एक ये देखो, हाँ ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, मेरा यहाँ दिखाने का मतलब ये काराकोरम रेंज ये पहले था, उसके बाद क्या है, उसके बाद हिमालय की फॉर्मेशन देखने को मिल रही है, ठीक है ना। ये मैं आपको दिखाऊंगा मैप पे भी, अभी आप समझो ये पॉइंट्स को, कौन कौन सा पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। अब उसके बाद अब क्वेश्चन है यहाँ पर कि मैंने क्या बोला, हिमालय के तीन फेजेस मैंने बोला, ठीक है। तो सबसे पहला फेज हम जानेंगे, फेज फर्स्ट की मैं बात करूंगा, फेज सेकंड की मैं बात करूंगा, फेज थर्ड की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। The first and the oldest phase is the formation of inner Himalaya. तो मतलब सबसे फेज फर्स्ट की बात करेंगे, इसका मतलब क्या होता है, आपको बोलना है फेज फर्स्ट जो होता है ये इनर हिमालय होता है, इनर हिमालय होता है फेज फर्स्ट। और इसी इनर हिमालय जो होता है, क्वेश्चन आ जाएगा कौन सा कौन सा ओल्डेस्ट फेज है हिमालय का, आपको बोलना है ओल्डेस्ट फेज जो है, पहला वाला फेज जो है वो इनर हिमालय है और इसी को बोला जाता है this is the oldest phase. I hope यहाँ तक समझ आया होगा। आपको पीरियड याद रखना है किस पीरियड में बना है, आपको बोलना ओलिगोसीन पीरियड। ओल्डेस्ट हिमालय की बात करें, ओल्डेस्ट फेज जो है इसकी फॉर्मेशन हुई है किसके पीरियड में, आपको बोलना है ओलिगोसीन पीरियड। यहाँ पर आपको इसकी दास्तान नहीं पढ़नी है, ये एक्चुअली जब हम अर्थ के एजेस के बारे में पढ़ते हैं तो वहाँ पर पढ़ना पड़ता है, लेकिन आपके सिलेबस में नहीं है, ये आपको नहीं पढ़ना, बस इतना आप याद रख सकते हो। सेकंड फेज हो गया फॉर्मेशन ऑफ मिडल हिमालय। तो पहला फेज क्या था, फिर पहला फेज था इनर हिमालय, I H लिखूंगा मैं, ये क्या था ओ लिखूंगा मैं, ओल्ड। फेज सेकंड की मैं बात करूंगा, ये क्या था, आपको बोलना फेज सेकंड जो ये formation of middle Himalaya, M H लिखूंगा मैं, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, मिडल हिमालय सॉरी। और ये किस फे, फे, फेज में बना, आपको बोलना है मेयोसीन फेज में इसकी फॉर्मेशन हुई है। और इनर हिमालय की बात करेंगे ओलिगोसीन की फेज की में बात हुई है। ये ये भी आपको ये पॉइंट याद रखना है कि दो फेज, तीन फेज थे, एक है इनर हिमालय, इनर सॉरी मुझे क्यों ये क्या हो गया इसको, हाँ एक सेकंड रुको, हम्म चलो। तो दूसरा फेज में मैंने आपको बोला वो क्या था, वो मिडल हिमालय। थर्ड की बात करेंगे जिसको लेटेस्ट फेज, मतलब जो अभी हम बात कर रहे कर सकते हैं, अभी वाला जो लास्ट पे सबसे लास्ट पे बना है, इसको बोलते हैं फेज थर्ड। फेज थर्ड को बोला जाता है आउटर हिमालय, याद रखना आउटर हिमालय। पहले क्या था, पहले था इनर हिमालय, उसके बाद क्या था आपको बोलना है मिडल हिमालय, उसके बाद क्या है आपको बोलना है आउटर हिमालय, ठीक है। पहला फेज यही वाला है, second phase middle Himalaya, third phase outer Himalaya. Phase first जो है उस उस वो किस पीरियड में बना आपको बोलना है ओलिगोसीन। फेज सेकंड किस में बना आपको मेयोसीन बोलना है, और उसके बाद फेज आउटर आउटर हिमालय जो आपको बोलना है पोस्ट। अब आप याद रखो यहाँ पर देखो, जैसे मैंने यहाँ पर इसको याद कैसे रख सकते हो, एक कोड में बता दो देता हूँ आपको। जैसे ये यहाँ पर मिडल हिमालय, मिडल हिमालय है ना, एम से शुरू होता है, M M middle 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 Himalaya शुरू किससे होता है, एम से शुरू होता है। इसका मतलब मियोसीन पीरियड भी एम है, आपको ये याद रखने में आसानी होगी। जिसका मतलब एम मिडल हिमालय, इसका मतलब एम मिडल क्या बोलते हैं इसको, मियोसीन। उसके बाद ओल्डेस्ट फेज की बात करेंगे, ओल्डेस्ट फेज, ओल्डेस्ट फेज कौन सा था आपको पता ही है इनर हिमालय, लेकिन ओल्डेस्ट फेज से याद रखोगे यहाँ पर ओलिगो ओलिगोसीन पीरियड, ठीक है। और फिर पता आपको पता है पोस्ट पेलियोसीन पीरियड की बात करेंगे, ये आउटर हिमालयाज की मैंने बात की। तो मैंने हिमालयाज को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया। इसमें मैंने बोला कि फेज फर्स्ट का नाम क्या है, फेज सेकंड का नाम क्या है, फेज थर्ड का नाम क्या है, ठीक है, ये भी इसको मैंने बोला। उसके बाद मैंने बोला।
को कौन किसके पीरियड में बना है ये भी मैंने आपको बताया। आई होप यहाँ तक ये बात आपको समझ आई। अगर आपको ये बात समझ में आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा अभी इसको लाइक करो सबसे पहले, राइट। तो चलो हम मूव करते हैं। उसके बाद मैं आउटर हिमालय, अब मैं एक एक करके बात करूँ कि मैंने क्या बोला, मैंने इनर हिमालय, मैंने मिडल हिमालय, मैंने थर्ड जो बोला वो आउटर हिमालय। तो मैं स्टार्ट करूंगा थर्ड फेज से, मतलब आउटर हिमालय। पहले मैं लेटेस्ट वाला पढ़ूंगा, फिर मैं लास्ट पे जाऊंगा इनर हिमालय में। ये मेरा एक ये रहेगा, एक यहाँ पर एक ऑर्डर रहेगा। मैं पहले सबसे बात करूंगा आउटर हिमालय की बात। सभी क्वेश्चंस पूछे गए हैं जो भी यहाँ पर लिखा है, इसमें कुछ भी आप मिस नहीं कर सकते। नोट्स में आपको हर एक चीज़ डालना है, हर एक पॉइंट, लेकिन लंबा नहीं लिखना है आपको, बिल्कुल शॉर्ट में लिखना है। पूरा सेंटेंस छापना नहीं है, बस सिर्फ थोड़ा सा। आउटर हिमालय क्वेश्चन है कि आउटर हिमालय का दूसरा नाम क्या है, आपको बोलना आउटर, सॉरी आउटर हिमालय की बात हम करते हैं, एक सेकंड रुको, एक सेकंड एक सेकंड, हाँ आउटर हिमालय जो है, आउटर हिमालय का एक दूसरा नाम जो है शिवालिक्स, इसी को बोला जाता है। शिवालिक बोलो या शिवालिक्स बोलो, ये किसका नाम होता है, आउटर हिमालय का। ये शिवालिक इसका वैदिक नेम है, वैदिक जैसे नाम होता है ना, ठीक है, अरेबिक नेम होता है, इसी तरीके से वैदिक नेम है। इसका वैदिक नेम जो है दैट इज द शिवालिक, किसका, आउटर हिमालय का। Number first point. Number second point आपको क्या याद रखना है, ये आपको याद रखना है, this is the youngest and the lowest mountain range. Definitely third phase में बना है तो ये तो लवेस्ट होगा ना, क्योंकि मैंने बोला जो पहला फेज होगा ऊपर ही होगा, सेकंड फेज मैंने बोला, थर्ड फेज तो लवेस्ट ही होगा डेफिनेटली, क्योंकि वो लेटेस्ट बना है तो, क्योंकि इनके अपलिफ्टमेंट ऑलरेडी देखने को मिल रहे हैं, लेकिन थर्ड फेज थर्ड फेज जो है वो लेटेस्ट फेज है, मतलब आउटर हिमालय लेटेस्ट फेज है, तो दैट मीन्स इसका क्या होगा, इसको लवेस्ट रेंज ऑफ हिमालय बोला जाए। यंग भी है क्योंकि हिमालय तो जनरली यंग ही है, हमें पता है कि हिमालय रेंज जो है पूरा यंग फोल्ड माउंटेन्स है, ये यंग है और लवेस्ट रेंज ऑफ हिमालय है। आई होप यहाँ तक ये बात आपको समझ आ रही होगी, ठीक। क्वेश्चन है यहाँ पर, इस रेंज की हाइट कितनी, the range of this, the height of this range varies between 600 metre to 1500 but rarely exceed 650। इसकी हाइट कितनी है किसकी, जैसे मैं बना रहा हूँ, मैं बना रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ क्या बना रहा हूँ मैं, सिर्फ और सिर्फ ये मैंने बनाया शिवालिक्स, ठीक है। अब इस शिवालिक्स की हाइट जब मैं देखता हूँ, इसकी हाइट कितनी है, आपको बोलना है इसकी हाइट जो है याद रखना कितना है, आपको बोलना है इसकी हाइट जो है वो है कहीं पर 600, कहीं पर 1500 और कहीं पर क्या देखने को मिल रहा है, कहीं पर सिक्सटीन सॉरी सिक्स हंड्रेड देखने को मिल रहा है। तो इन जनरल फिर बोला गया है कि एवरेज आप याद रख सकते हो 650 इसकी हाइट है। आ रही बात समझ, क्योंकि आपको पता ही है जो माउंटेन रेंज होता है, माउंटेन रेंज तो किस इस तरीके से होगा ना। तो ये मैंने शिवालिक का ही पोर्शन बना लिया। अब शिवालिक यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर हाइट ज़्यादा है, यहाँ पर कम है, यहाँ पर और इससे कम होगा, यहाँ पर और ज़्यादा होगा। तो एवरेज हम फिर क्या ले लेते हैं, एवरेज हमने क्या लिया है, ठीक है, एवरेज 650 से ज़्यादा ज़्यादा ही देखने को मिल रहा है। आ रही बात समझ। अब क्वेश्चन है यहाँ पर शिवालिक्स की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, क्या क्या देखने को मिल रहा है आपको। फॉल्ट स्क्रैप्स होते हैं, ठीक है, एंटीक्लाइनल क्रस्ट्स होते हैं, सिनक्लाइनल हिल्स होते हैं। अब आप बोलोगे सर ये एंटीक्लाइनल सिनक्लाइनल क्या मतलब क्या होता है, देखो ये फीचर्स होते हैं, ध्यान से समझो। जैसे ये एक इस तरीके से मैंने ऐसे बनाई, मैंने ऐसे बनाई, मैंने ऐसे बनाई।
ये पोर्शन जो होता है इस पोर्शन को बोला, जो ये टॉप पोर्शन होता है इसको बोला, इस पोर्शन को बोला जाता है ये एंटीक्लाइनल होता है। ये वाला पोर्शन एंटीक्लाइनल हो गया और ये वाला पोर्शन इसको सिनक्लाइनल बोलते हैं। ये वाला पोर्शन बोला फिर से एंटीक्लाइनल, ये वाला पोर्शन हो गया सिनक्लाइनल वैली से, ठीक है। सिनक्लाइनल को जनरली बोला जाता है ये वैलीज होते हैं और एंटीक्लाइनल जो होता है ये होता है टॉप। आ रही बात में इसको क्रस्ट बोलते हैं। क्रस्ट और ट्रफ की बात जैसे हम कर रहे हैं, हम क्रस्ट बनाते हैं, क्रस्ट ऊपर वाला पोर्शन, ट्रफ नीचे वाला पोर्शन, ठीक है। ये हो गया, ये वाला पोर्शन हो गया क्रस्ट और ये वाला पोर्शन हो गया ट्रफ, इसको बोलते हैं। इसी तरीके से इस पोर्शन को बोला जाता है एंटीक्लाइनल, ये अपवर्ड पोर्शन की तरफ होता है और डाउनवर्ड वैली जो होते हैं इसको सिनक्लाइनल, जनरली इसको नाम बोला है सिनक्लाइनल वैलीज। तो ये क्या होते हैं, ये हिल्स होते हैं, कौन से, एंटीक्लाइनल और सिनक्लाइनल हिल्स होते हैं। अरे बात समझ। फिर हो गया फॉल्ट स्क्रैप। फॉल्ट स्क्रैप का मतलब क्या, देखो ये मैंने पूरा माउंटेन, ये पूरा एक माउंटेन रेंज है, सपोज ये माउंटेन एक ब्लॉक है, इस ब्लॉक में क्या होता है, सपोज एक क्रैक आ गया, ये क्रैक हो गया इसको। अब देखो यहाँ पर ये ए पोर्शन है, ये बी पोर्शन में डिवाइड हो गया। अब क्रैक आने के बाद क्या हो जाएगा, ये पोर्शन नीचे स्लाइड होगा ना, एक पोर्शन नीचे स्लाइड होगा, या तो ए वाला पोर्शन नीचे स्लाइड होगा या तो बी वाला पोर्शन स्लाइड होगा, डिपेंड करता है वेट किसका ज़्यादा है। सपोज बी का वेट ज़्यादा है, मैं यहाँ पर फिर से बना लूंगा। हाँ मैं क्या बोल रहा हूँ, देखो ध्यान से समझो इसका मतलब फॉल्ट स्क्रैप्स का मतलब क्या। ये देखो ये एक माउंटेन ब्लॉक मैंने लिया, माउंटेन ब्लॉक ये क्रैक हो गया कुछ इस तरीके से, ये बन गया ब्लॉक ए और ब्लॉक बी। अब क्या हो जाता है, जो ही क्रैक्स आ जाती है ये ब्लॉक बी नीचे की तरफ क्या हो जाएगा, स्लाइड हो जाएगा। जो ही नीचे की तरफ स्लाइड हो गया, जब मैं इसका डायग्राम बनाऊंगा मैं बिल्कुल इसी को देख कर बना लूंगा, ये ऐसे बनेगा, ये ऐसे, फिर क्या था इस तरीके से ये हो गया ए। दूसरा वाला जो आ जाएगा, दूसरा वाला कहाँ आ जाएगा, दूसरा वाला यहाँ पर आ जाएगा, दूसरा वाला कुछ इस तरीके से बने, क्योंकि ये नीचे स्लाइड, ये अपनी जगह, ए अपनी जगह पर आएगा, बी नीचे आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो दो माउंटेन्स के बीच में एक गैप बनती है ना, सॉरी जब ब्लॉक में क्या आता है क्रैक आता है, दो ब्लॉक्स में डिवाइड हो जाते हैं, तीन ब्लॉक्स में, इसको बोला जाता है फॉल्ट स्क्रैप, इसको बोला जाता है। ये फॉल्ट जनरेट होते हैं किसके अंदर, माउंटेन्स के अंदर। I hope ये फीचर कौन दिखाता है आपको, बोलते ये फीचर सभी कौन दिखाता है, ये शिवालिक्स फीचर। तो क्वेश्चन आ जाएगा कि कौन सा ऐसा पार्ट है कि जो फॉल्ट स्क्रैप्स दिखाता है, करेक्टरिस्टिक्स किसके हैं, आपको बोलना है ये होता है शिवालिक्स का। दूसरा आ जाएगा एंटीक्लाइनल, एंटीक्लाइनल, एंटीक्लाइनल क्रस्ट बोलो और सिनक्लाइनल हिल्स बोलो, ठीक है। एंटीक्लाइनल या सिनक्लाइनल वैलीज भी बोलते हैं आप, सिन, सिनक्लाइनल हिल्स भी बोलते हैं। ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन, ये वाला हो गया एंटीक्लाइनल, एंटीक्लाइनल और ये वाला हो गया सिनक्लाइनल, ये शिवालिक दिखाते हैं। I hope ये आपको समझ आया होगा यहाँ तक। नेक्स्ट चलते हैं, इंपॉर्टेंट हिल्स क्या है, कौन कौन से हिल्स हैं शिवालिक्स में, सॉरी हिमालयाज में। आप देखो ध्यान से, जैसे मैंने अभी बनाया यहाँ पर ऐसे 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 बना लिया। अब मुझे क्या देखना है, क्योंकि यहाँ पर ये पूरा, ये तो पूरा तो है ये शिवालिक्स, लेकिन इस पोर्शन यहाँ पर कोई हिल होगा ना कुछ इस तरीके से, यहाँ पर होगा कुछ इस तरीके से, यहाँ पर होगा। अब अलग अलग हिल्स देखने को मिल रहे हैं, कौन कौन सा हिल किस रेंज में देखने को मिलेगा जो शिवालिक रेंज में। ये तो पूरा, ये पूरा जो हो गया, ये पूरा रेंज हो गया, लेकिन हर रेंज में क्या होंगे, हिल्स तो होंगे ना। यहाँ पर हिल है, यहाँ पर हिल है, ठीक है, यहाँ पर हिल्स है, यहाँ पर हिल्स है। तो इन हिल्स का क्या क्या नाम है, कौन कौन सा हिल कहाँ पर है, बस आपको याद रखना है। सबसे पहली बात डाफला, मीरी, Mishmi, Abor, Patkai in Arunachal Pradesh. मतलब ये बात कर रहा है, यहाँ की बात कर रहा है, अरुणाचल प्रदेश की बात कर रहा है, कौन कौन से हिल्स हैं आपको याद रखना ये हिमालय, क्योंकि मैंने कौन सा बोला ये शिवालिक्स है, इसका मतलब ये थर्ड फेज में बना, तो that means ये वाले, ये वाला पोर्शन यहाँ से है, ठीक है। तो कौन यहाँ पर अगर आप देखेंगे इस शिवालिक्स में आपको रेंज पूरा जो है ये पूरा सपोज शिवालिक्स है, तो यहाँ पर आपको कौन कौन से हिल्स देखने को मिलेंगे ये हम जानेंगे कौन कौन सा है, कौन कौन सा है आपको याद रखना शिवालिक्स रेंज। देखो ये शिवालिक्स रेंज है, ठीक है, शिवालिक्स रेंज है, ये पूरा क्या दिखा इसने, ये शिवालिक रेंज यहाँ से यहाँ से ऐसे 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 ये पूरा शिवालिक रेंज है। अब यहाँ पर आपको कौन कौन सी चीज़ें देखने को मिलेगा, आपको याद रखना है कि ये आपको टिप्स पे होना चाहिए। अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, मैं डिवाइड करता हूँ, शिवालिक अरुणाचल प्रदेश में भी है, दूसरा आपको लिखना है शिवालिक नेपाल में भी है, तीसरा जो है शिवालिक जो है जम्मू कश्मीर में भी है। आपको बात समझ में आ रही है मैंने क्या बोला, शिवालिक रेंज है ना, ये तो बहुत सारे स्टेट्स में होगा, हिमालय का पार्ट ही है, लेकिन रेंज जो है जम्मू कश्मीर से भी है, अरुणाचल प्रदेश भी है और नेपाल भी है। अब क्वेश्चन है यहाँ पर कि अरुणाचल प्रदेश में इस जो शिवालिक रेंज जो है कौन कौन सा हिल अरुणाचल प्रदेश में, आपको बोलना है डाफला। याद रखो पूछा गया है कि डाफला किसका पार्ट है, किसका हिल है, आपको बोलना है डाफला इज शिवालिक रेंज का हिल है, इंपॉर्टेंट हिल शिवालिक का। क्वेश्चन पूछा जाता है किस स्टेट में है, आपको बोलना अरुणाचल प्रदेश में। डाफला मिरी एम आई आर आई मिरी, डाफला मिरी मिशमी एबोर पटकाई। जब आप पाँच छह बार इसको पढ़ोगे आपको टिप्स पे रहेगा ये डाफला मिरी मिशमी एबोर पटकाई। पटकाई हिल्स शिवालिक हिल्स हैं, किस स्टेट में आपको बोलना अरुणाचल प्रदेश में। क्वेश्चन पूछा जाएगा Dafla is present in which of the following state, आपको बोलना Dafla hill is present in Shivalik range of Shivalik range in Himachal Pradesh, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पर मैं नेपाल की बात करूंगा, कौन सा वाला पार्ट, शिवालिक रेंज जो है इसके हिल्स कहाँ पर, नेपाल में आपको बोलना है, नेपाल में कौन सा है, ठीक है। दंग रेंज याद रखो, दंग रेंज है हमारे पास, दोदवा रेंज, चौराई रेंज, मोरिया रेंज, याद रखना चौरिया, मोरिया घाट्स, दांग रेंज और दोदवा रेंज, ये सभी कहाँ पर है, नेपाल में। आप बोलोगे सर ये नाम तो टफ है, नाम तो टफ है, लेकिन याद तो रखना पड़ेगा, कुछ कोड बनाकर एक दो बार आप इसको पढ़ोगे ना आपको ये पूरा याद हो जाएगा। हाल मैं चुप करूँ, ठीक है, ये शोर कर रहे थे ये। चलो नेक्स्ट जो है जम्मू एंड कश्मीर में आपको बना जम्मू हिल्स, याद रखना शिवालिक का सिर्फ एक ही हिल है, आपको याद रखना जम्मू एंड कश्मीर में उसका नाम क्या दिया गया, जम्मू हिल। क्वेश्चन पूछ सकते हैं डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट पूछेंगे JKSSB में कि जम्मू हिल्स किसका पार्ट है, आपको बोलना ये शिवालिक रेंज का, ये तो हिमालय का पार्ट है, लेकिन हिमालय के किस वाले फेज का आपको बोलना है इनर सॉरी आउटर हिमालय, मतलब शिवालिक का रेंज है। I hope यहाँ तक ये बात आपको समझ आई होगी। यहाँ पर अब क्वेश्चन है यहाँ पर, यहाँ पर डू you know का मतलब यहाँ पर आपको कुछ जानना है कि इन शिवालिक्स के बीच में क्या क्या होता है। बिटवीन शिवालिक्स एंड हिमाचल, हिमाचल और शिवालिक्स की बात कर रहे हैं, मतलब यहाँ पर मैं बताऊं, मैंने आपको परसों बताया था हिमाचल किस किस रेंज को बोलते हैं, हिमाचल किस रेंज को बोलते हैं, मिडल हिमालय को शायद, हाँ मिडल हिमालय मैंने क्या बोला था, एक मैंने बोला था आउटर हिमालय, एक मैंने बोला था मिडल हिमालय, एक मैंने बोला था इनर हिमालय। आउटर हिमालय को शिवालिक बोलते हैं और मिडल हिमालय को हिमाचल बोलते हैं। तो यहाँ पर आप लिखो, ठीक है, यहाँ पर जो है बिटवीन शिवालिक्स एंड हिमाचल, या ये भी बोल सकते हैं between Shivalik and middle Himalaya there are several valleys. Suppose मैंने ये शिवालिक इस तरीके से बना लिया और ये मैंने बना लिया, क्या बोलते हैं उसको, ये मैंने मिडल हिमालय इस तरीके से बना लिया। इन वैलीज, इन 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 हिल्स के बीच में, क्योंकि हिल्स के बीच में जगह भी होते हैं ना, स्पेस भी होती है, इन हिल्स के बीच में क्या होते हैं, बहुत सारी वैलीज पाई जाती हैं। अब कौन कौन सी वैली है आपको याद रखना, काठमांडू वैली याद रखना, नेपाल में आपको पता ही है, क्योंकि अगर शिवालिक नेपाल से पास होता है डेफिनेटली एक वैली होती है। किसके, ये मैंने लिखा, ये मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ये मिडल हिमालय है, ठीक है, और ये कौन सा, ये शिवालिक्स है, शिवालिक है, शिवालिक है। तो इनके बीच में जो होता है एक जगह होती है उसको बोला जाता है, बहुत सारी वैलीज देखने को मिल रही है इनके बीच में, और एक वैली जो है that is Kathmandu valley. Question पूछा जाएगा कि काठमांडू वैली जो है ये कहाँ पर, काठमांडू वैली किसके बीच में आपको बोलना है, ये शिवालिक्स और आउटर हिमालय, मतलब सॉरी शिवालिक्स और इनर हिमालय, मतलब शिवालिक्स या हिमाचल भी बोल सकते हैं आप। हिमाचल प्रदेश नहीं, हिमाचल, ये मिडल नाम है इसका, सॉरी हिमालय का मिडल पोर्शन जो उसको बोला जाता है हिमाचल। तो याद रखना कौन सी है, Kathmandu valley. In western side these valleys are called as Duns and Duars. याद रखना इन वैलीज को ही बोला जाता है। आपने सुना होगा देहरादून नाम सुना होगा, ये यही से निकला है, दुन्स एंड दुआर्स। याद रखना Duars, D U A R S. इन्हीं वैलीज, जो वैलीज शिवालिक्स और हिमाचल के बीच में है, उसमें से एक इंपॉर्टेंट वैली जो है that is Kathmandu valley, और इन्हीं वैलीज को नाम दिया जाता है Duns and Duars, Duns and Duars. इसी से दुन से क्या निकला है, फिर नाम रखा गया देहरादून, आपको पता होगा। हरिद्वार आपको ये भी पता होगा कहाँ पर है। Since these valleys have fertile soil, in valleys में डेफिनेटली इन वैलीज में फर्टाइल सॉइल होगा, क्योंकि वैली है वहां पर क्या होता है, क्यों देखो क्या होता है वैली में क्या होता है, ध्यान से समझो। ये हिल है, ये एक वैली है यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या होता है, जब पानी बारिश होती है बहुत सारी चीज़ें, तो यहाँ पर वो रिवर जो होता है किस तरीके से फ्लो करेगा, वो इस डायरेक्शन में होगा ना, हमेशा उसका स्लोप होगा, उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा होगा, वो अपने साथ क्या करेगा, सेडिमेंट्स लेकर आएगा। सेडिमेंट्स को किस पोर्शन में डालेगा, इस वैली के अंदर सेडिमेंट्स आ जाएगा ना, जो भी हिल से, यहाँ से भी हिल है, यहाँ से भी क्या आ जाएगा, यहाँ पर जब बारिश होती है तो इससे क्या होता है, पानी की वेलोसिटी बहुत तेज़ होती है, वो अपने साथ सेडिमेंट जो होते हैं, जो फर्टाइल पोर्शन होता है किनका, फॉरेस्ट, फॉरेस्ट में जो फर्टाइल सॉइल होती है, सेडिमेंट जो होते हैं उनको लेकर आ जाते हैं, कहाँ पर डिपॉजिट करते हैं, इन वैलीज के अंदर। डेफिनेटली वो सेडिमेंट जो होता है, जो एलोवियल, एलोवियल मैं नहीं बोल सकता, हाँ एलोवियल तो होता है रिवर्स के थ्रू, ये यहाँ पर हम हाँ रिवर्स के साथ भी बोल सकते हैं आप। यहाँ पर ये डिपॉजिट जो होते हैं, यहाँ पर एलोवियल डिपॉजिट भी बोल सकते हैं, या सेडिमेंट्स यहाँ पर जो होते हैं वो यहाँ पर डिपॉजिट होते हैं। जब सेडिमेंट्स यहाँ पर डिपॉजिट होते हैं तो वैलीज क्या बनती है, फर्टाइल वैलीज। अब जब वैली फर्टाइल है, लोग कहाँ पर कोशिश करेंगे रहने के लिए, वो वैलीज में ही रहते हैं। क्यों रहते हैं वैलीज में, क्योंकि यहाँ पर उनके पास फर्टाइल लैंड है, यहाँ पर एग्रीकल्चर बहुत सारी चीज़ें वो कर सकते हैं, फ्रूट्स उगा सकते हैं, हर एक चीज़ कर सकते हैं। कश्मीर वैली जैसे यहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश की बात कर सकते हैं आप, बहुत सारी चीज़ें हम आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यही मैंने बोला दुन्स और दुआर्स आपको पता चल गया होगा। अब यहाँ पर क्या होता है, देहरादून और हरिद्वार की बात करेंगे।
Since these valleys have fertile soils, these are densely populated. तो यहाँ ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर डेंसली पॉपुलेशन होती है किन में, वैलीज में। आप बोलोगे सर यहाँ पर डेंसली पॉपुलेशन क्यों होती है, डेंसली पॉपुलेटेड रीजन्स क्यों होते हैं ये वैलीज, आपको बोलना है because यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर फर्टाइल सॉइल होता है, that's why यहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा होती है। क्यों, यहाँ पर वो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन करते, खाने पीने की चीज़ें भी उनको यहाँ पर पॉसिबल हो जाती है। तो I hope यहाँ तक ये बात आपको पूरी समझ आई होगी। अब नेक्स्ट पार्ट जो है, the lower part of Shivaliks are called as Tarai. याद रखना, it is a marshy area covered with thick forest covers to thick forest covers. To the south of the Tarai region, the great boundary fault which extends from Kashmir to Assam is found. ध्यान से समझो, अगर आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कुछ इस तरीके से आपको मैंने बताया था। एक मिनट समझो, मैं कोशिश कर रहा हूँ ये बनाने के लिए। एक इमेज मैंने दिखाया था आपको, अगर आपको याद होगा, तराई वाला पार्ट ये ऐसे है, ये इस तरीके से है, हाँ ये ऐसे समझो, ये हिल है, ये पूरा हिल है, ये वाला जो है ये पूरा हिल है। तो यहाँ से हिल्स के जो, ये हिल्स का जो फुट वाला पोर्शन होता है ना, इस पोर्शन को बोलता है तराई रीजन। ये वाला पोर्शन हो गया तराई। तो याद रखना जो लवर, ये पूरा शिवालिक है, ये पूरा शिवालिक, ये मैंने पूरा शिवालिक इस तरीके से, ये पूरा शिवालिक है। शिवालिक के फुट हिल्स में क्या देखने को मिल रहा है आपको, बोला शिवालिक के फुट हिल्स पे तराई रीजन है। याद रखना क्वेश्चन पूछा जाता है कि तराई कहाँ पर लोकेट होता है, आपको बोलना है Terai is located in foot hills. Foot hills जो हिल्स, शिवालिक हिल जो है उसका जो फुट्स होते हैं वहां पर एक रीजन होता है जिसको बोलते हैं तराई रीजन। ये एक मार्शी एरिया होता है जो कि कहां पर होता है, जहां पर थिक फॉरेस्ट कवर होता है, थिक फॉरेस्ट कवर। ये पूछा जाता है कि तराई रीजन में कौन से फॉरेस्ट होते हैं, थिन या थिक, आपको बोलना है थिक फॉरेस्ट कवर होते हैं, काफ़ी फॉरेस्ट होते हैं यहाँ पर, घने फॉरेस्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। To the south of the Terai region, अब तराई रीजन का साउथ मैंने क्या बोला अभी, मैंने बोला ये शिवालिक्स हैं, शिवालिक्स के फुट हिल्स पे क्या है आपको बोला ये तराई रीजन है। अब बोला जाता तराई रीजन का फुट हिल है, जैसे मैंने अभी बताऊंगा आपको, ये देखो ये मैंने अभी ऐसे बनाया था, उसके बाद कुछ ऐसे बनाया था, फिर मैंने ऐसे बना दिया, ये मैंने तराई, ये वाला पोर्शन हो गया तराई। अब तराई का साउथ वाला पार्ट है, ये तराई पूरा तराई है, ठीक है, ये वाला पोर्शन तराई है। अब तराई का जो साउथ वाला पार्ट है, that that means ये वाला पार्ट जो तराई का, तराई का ये वाला पार्ट आ गया साउथ वाला पार्ट। जो तराई का साउथ वाला पार्ट जो है वहाँ पर क्या देखने को मिल रहे हैं, वहाँ पर बाउंड्री फॉल्ट्स देखने को मिल रहे हैं, बाउंड्री फॉल्ट्स जो कि एक्सटेंड होता है कश्मीर से आसाम तक। बस आपको ये चीज़ याद नहीं रखना कहाँ से कहाँ तक, इतना आपको याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए याद रखना है। जो शिवालिक के जो शिवालिक का जो साउथ वाला पोर्शन होता है या लोअर मोस्ट पार्ट जो होता है या फुट हिल्स जो होते हैं वहाँ पर कौन सा रीजन है, आपको बोलना है तराई रीजन जो होता है वो फुट हिल्स ऑफ हिमालयाज होता है, एक पहला पॉइंट। और ये कौन सा रीजन होता है, आपको बोलना है ये मार्शी रीजन होता है, ठीक है। मार्शी रीजन यहाँ पर क्या होता है, मतलब ये होता है यहाँ पर थिक फॉरेस्ट कवर होता है, घने फॉरेस्ट देखने को मिल रहा है। I hope यहाँ तक ये बात आपको पूरी समझ आई होगी जो मैं आपको कहने वाला था, ठीक है।
बाकी जो है हम कल करेंगे, जो आपको मिडल हिमालय जो है या लेसर हिमालय इसको कल एक्सप्लेन करेंगे, और मैं आपको कल ग्राफ्स भी दिखा लूँगा, इमेज भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से जो है ये तराई रीजन कहाँ से हैं, किस तरीके से। लेकिन ये जो पॉइंट्स है ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। आपको ये भी समझ आएगा कि दुन्स और दुआरस क्या होता है। देहरादून के बारे में, हरिद्वार के बारे में बताया था मैंने। इन वैलीज सॉरी इन माउंटेन रेंज के बीच में क्या होता है आपको बोलना, इनके बीच में वैलीज होते हैं, वैलीज जो होती है ये डेंसली पॉपुलेट होते हैं। ये सभी क्वेश्चन पूछे गए एग्जाम में और पूछे जाएंगे एग्जाम में। ज्योग्राफी सिर्फ इतना ही नहीं है, माउंटेन्स का नाम भी याद रखना। अब देखना इन माउंटेन्स का पर्पज़ भी क्या होता है, किस तरीके से वैलीज जनरेट होती हैं, क्या क्या होता है यहाँ पर, क्यों डेंसली पॉपुलेटेड होता है यहाँ पर, ठीक है। ये सभी आपको समझ में आ जाएगा आहिस्ता आहिस्ता, हम अच्छे से इसको कंप्लीट करेंगे। तो कल हम मिडल हिमालय, लेसर हिमालय और आउटर हिमालय को भी कंप्लीट करेंगे। फिर हम देखेंगे क्या क्या पासेस होते हैं। देख मैं आपको दिखाता हूँ क्या पढ़ने वाले हैं हम कल। ये पूरा मिडल हिमालय ये सभी पासेस इसमें देखेंगे कहाँ से हिमाचल, डलहौजी, धौलाधार रेंज, ये इंपॉर्टेंट पास है मिडल हिमालय, ये भी हम जानेंगे, ठीक है। माउंट एवरेस्ट के डिटेल में पढ़ेंगे हम कल। उसके बाद ये मतलब इसको अभी टाइम लगेगा लेकिन अच्छे से हम पढ़ेंगे। ये हमने बताया आपको, ये भी हम कल पढ़ेंगे, ठीक है, ये भी हम कल पढ़ेंगे। ट्रांस हिमालय के बारे में पढ़ना है, ये सब कुछ हम इसको कवर कर लेंगे अच्छे तरीके से। यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पंजाब हिमालय, इंडस, सतलुज, ये सभी कुछ कम्यून हिल्स जो होते हैं सब कुछ हम कवर करेंगे, जहाँ से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे और आपको ठीक ठाक कंटेंट मिल जाएगा। आई होप यहाँ तक ये सेशन आपको समझ आया होगा। अगर आपको अच्छे से समझ आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो गाइस, ठीक है। कल मैं इंशाल्लाह एक लंबा सा आपको अच्छा सा एक प्रोवाइड करूँगा, ठीक है, इमेज के ज़रिए से। Thank you so much for watching me.